हेलो एवरीवन, मैं वर्तिका स्वागत करती हूँ अपने चैनल पे। I hope आप सब अच्छे होंगे। तो ये हमारी मैराथन क्लास होने वाली है जिसमें हम लोग बायोलॉजी के क्वेश्चंस को कवर करेंगे जो कि बीपीएससी द्वारा प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं। अब ये बिहार शिक्षक भर्ती के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा। साथ में अगर आप बीपीएससी प्री की भी तैयारी करते हो तो उसके लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। वीडियो अंत तक ज़रूर देखिएगा, इनको रिवीजन करके ज़रूर जाइए एग्जाम से पहले, क्योंकि क्वेश्चन रिपीट होते हैं तो हो सकता है यही क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिल जाए। और सेम टाइम पर हम लोग एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ कवर करेंगे ताकि उससे आने वाले अदर क्वेश्चन भी कवर हो जाए। तो वीडियो अंत तक ज़रूर देखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है कि पुस्तक दी ओरिजिन ऑफ स्पीसीज किसने लिखी थी। अच्छा, एक और बात, इससे पहले मैंने केमिस्ट्री के हंड्रेड प्लस क्वेश्चन को कवर किया है, वो मैराथन वीडियो या फिर उसके अलावा फिजिक्स की नहीं देखी है तो ज़रूर देखिए। जीएस भी टॉपिक वाइज कंप्लीट कराई जा रही है, तो सारी प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, देख लीजिएगा। तो यहाँ पे हम हंड्रेड प्लस क्वेश्चन करेंगे। पुस्तक दी ओरिजिन ऑफ स्पीसीज किसने लिखी थी, तो ये लिखी है डार्विन ने। ठीक है, इसको किसने लिखा था, डार्विन ने लिखा था। अब डार्विन की बात हुई है तो यहाँ पे डार्विन के बारे में जान लेते हैं। इन्होंने कौन सा सिद्धांत दिया था, इन्होंने थ्योरी ऑफ नेचुरल सिलेक्शन दिया था। ठीक है, इसको हिंदी में कहते हैं प्राकृतिक वर्णवाद का सिद्धांत, कि अगर जिसको भी मतलब जीवित रहना वो संघर्ष द्वारा ही जीवित रह सकता है। तो ओरिजिन ऑफ स्पीसीज किसकी पुस्तक है, डार्विन की पुस्तक है। यहाँ पे और क्वेश्चन देख लेते हैं कि लीनियस जो थे, लीनियस को फादर ऑफ मॉडर्न टेक्सोनॉमी कहा जाता है। मेंडल को क्या कहा जाता है, तो मेंडल को आनुवांशिकता का पिता यानी कि फादर ऑफ जेनेटिक्स कहा जाता है। सो लैमार्क की पुस्तक का क्या नाम है, तो लैमार्क की पुस्तक का नाम है फिलोसफिक जूलॉजिक। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन में हमने कई सारे क्वेश्चंस को क्लियर कर लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानव तंत्र में इंसुलिन, अच्छा यहाँ मैं इंग्लिश में भी एक्सप्लेन कर दूंगी तो ताकि कोई दिक्कत ना हो। इंसुलिन किसका चयापचय मतलब मेटाबॉलिज्म नियंत्रित करता है, तो इंसुलिन की बात हुई तो इनके बारे में जान लेते हैं कहाँ से निकलता है, ये पेनक्रियाज से निकलता है। अब पेनक्रियाज में आई आइलेट्स ऑफ लैंगरहैंस होते हैं, यानी कि लैंगरहैंस की दीपिका होती है जिसमें बीटा सेल से निकलता है। तो इंसुलिन कौन से सेल से निकलता है, बीटा सेल से निकलता है। ये एक हार्मोन होता है जो कि ब्लड में रिलीज होता है। इसका काम क्या होता है, तो ये किसको नियंत्रित करता है, ये करता है कार्बोहाइड्रेट को नियंत्रित करता है। अब कार्बोहाइड्रेट यहाँ पे का ग्लूकोज लिखा हुआ मिल सकता है, तो ग्लूकोज का ही रूप होता है कार्बोहाइड्रेट, इसीलिए ऑप्शन में कार्बोहाइड्रेट सही होगा। तो ये करता क्या है, इंसुलिन ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में कन्वर्ट करता है। ठीक है, ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में कन्वर्ट करता है। ओवरऑल हमारी बॉडी में शुगर को रेगुलेट करता है, शुगर को मेंटेन करता है। तो इंसुलिन की कमी से कौन सा रोग होता है, तो डायबिटीज़ नाम का रोग हो जाता है। ठीक है, ये पॉइंट याद रखेंगे। पेनक्रियाज की बात हुई थी तो एक दो पॉइंट क्लियर कर लीजिएगा। पेनक्रियाज से कौन से एंजाइम निकलते हैं, पेनक्रियाज जो है वो इंडोक्राइन और एक्सोक्राइन दोनों ग्लैंड होती है, मतलब दोनों का काम करती है एज अ अंतःस्रावी ग्रंथि और बहिर्स्रावी ग्रंथि। तो इसमें कौन सा एंजाइम निकलता है, तो इसमें ट्रिप्सिन और लाइपेज दो मेन एंजाइम याद रखेंगे। ट्रिप्सिन प्रोटीन को तोड़ने का काम करता है, लाइपेज फैट को तोड़ने का काम करता है। एंटीबायोटिक इनमें से कौन सा है, तो एंटीबायोटिक इसमें से पेनिसिलिन पेनिसिलिन है और सल्फा डायजीन है। तो पेनिसिलिन और सल्फा डायजीन क्या होते हैं, एंटीबायोटिक होते हैं। पेनिसिलिन की बात हुई तो पेनिसिलिन के बारे में हमको याद रखना बनता है कि पेनिसिलिन की खोज किसने की थी, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग्स ने की थी।
किससे इसकी खोज की है? तो फंगस से की थी। फंगस कौन सा? पेनिसिलियम फंगस से इसकी खोज की थी, ठीक है। पहली एंटीबायोटिक जो बनाई थी फ्लेमिंग्स ने ही बनाई थी। निम्नलिखित में से कौन सा मुख्य कार्बोहाइड्रेट है? मतलब कार्बोहाइड्रेट का मुख्य स्रोत कौन सा है? तो चावल है। कीट संवर्धन क्या होता है? तो कीट संवर्धन का मतलब होता है जो इंसेक्ट कल्चर होता है, इसमें कीटों की वृद्धि करने का विज्ञान होता है। तो कीटों की वृद्धि करने का विज्ञान, अब, अब यहाँ पे अगर पूछा जाए कीटों का अध्ययन क्या कहलाता है, इंसेक्ट का जो विज्ञान है उसको क्या कहा जाता है? तो एंटो एंटोमोलॉजी कहा जाता है, एंटोमोलॉजी कहा जाता है, ठीक है। कमेंट करके बताइएगा मधुमक्खी पालन का अध्ययन किसे कहा जाता है, ठीक है, क्या कहा जाता है उसे। तो यहाँ पे केचुए की अगर बात हुई तो केचुए को हम कृषकों का मित्र कहते हैं, भूमि की आंत कहते हैं। वर्मी कंपोस्टिंग केचुए से संबंधित है। जेनेटिक्स की बात हुई तो जेनेटिक्स निम्न में से किसका अध्ययन करता है? तो जेनेटिक्स में हेरिडिटी का अध्ययन किया जाता है। जेनेटिक्स में किसका अध्ययन किया जाता है? हेरिडिटी का अध्ययन किया जाता है। अभी मैंने बताया था कि जो जेनेटिक्स के फादर किसको बोला जाता है, तो इसके फादर उनको बोला जाता है, मेंडल को बोला जाता है, जो कि ऑस्ट्रिया के थे, ठीक है, ऑस्ट्रिया के थे। मेंडल के बारे में भी क्वेश्चन है तो हम यहाँ पे कवर कर लेंगे। गर्भ में भ्रूण के विकास को जानने के लिए कौन सी तरंगों का यूज़ किया जाता है? मतलब फीटस को जानने के लिए जो प्रेगनेंसी के टाइम पे फीटस के विकास के लिए, डेवलपमेंट के लिए अल्ट्रासाउंड किया जाता है। तो अल्ट्रासाउंड को इंग्लिश में कहेंगे अल्ट्रासाउंड वेव्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इनमें से कौन सा सच्चा फल नहीं है। सच्चा फल का मतलब कि इसको क्वेश्चन पूछा जा रहा है कौन सा फॉल्स फ्रूट है। तो फॉल्स फ्रूट वो होता है जिसमें ओवरी के अलावा अदर जो पार्ट होते हैं फ्लावर के वो भी पार्टिसिपेट करते हैं। तो इसमें आ जाएगा सेब, नाशपाती है, उसके अलावा कटहल है, ये फॉल्स फ्रूट के एग्जाम्पल होते हैं। तो फॉल्स फ्रूट कौन कौन से हैं? तो सेब है, काजू है, कटहल है, ये सारे एग्जाम्पल हो गए। ये देखिए यहाँ पे एग्जाम्पल है कि सेब, काजू, नाशपाती और कटहल का भी नाम याद रखेंगे। लौंग कौन से पार्ट से मिलती है? तो लौंग कली वाले पार्ट से मिलती है, शुष्क पुष्प कली होती है लौंग। नेक्स्ट क्वेश्चन फिर से पूछा गया, लौंग एक मसाला है, कौन से पार्ट से मिलती है? तो कली से मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अच्छा यहाँ पे एक और चीज़, ये इसका जो लौंग का जन्म स्थल कहाँ माना जाता है? तो इंडोनेशिया माना जाता है। अदरक तना है, अदरक तना है मतलब अदरक एक स्टेम होती है, ये कोई रूट नहीं है। कैसे पता चलता है? तो स्टेम में क्या पाए जाते हैं? नोड और इंटरनोड पाए जाते हैं, जिनसे पता चलता है कि यह एक स्टेम है। अब तने की बात हुई है तो हम कुछ और भी जान लेते हैं कि कौन कौन से सब्जियां तना होती है, जैसे कि आलू है, आलू, बंडा, केसर, प्याज, हल्दी, अदरक, ये क्या होते हैं? तना होते हैं। जबकि जड़ क्या होती है? तो जड़ में गाजर, शलजम, चुकंदर, ये क्या होती है? जड़ होती है, ठीक है, इनका जड़ वाला पार्ट खाया जाता है। पादप कली जो होती है, प्लांट जो कली होती है वो क्या होती है? तो प्लांट जो कली है वो एक भ्रूणीय टहनी होती है, एक ब्रांच ही होती है, ठीक है। ये एक थोड़ा सा क्वेश्चन वन लाइनर है, लेकिन याद रखेंगे कि जो प्लांट की कली होती है वो क्या होती है? वो एक टहनी ही होती है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पौधे जो नमक युक्त मिट्टी में उगते हैं, तो नमक में जो उगते हैं उनको हम हेलोफाइट बोलते हैं। अब ज़ीरोफाइट क्या होता है? तो ज़ीरोफाइट क्या होता है? जो मरुस्थल में पाए जाते हैं पौधे उनको ज़ीरोफाइट कहा जाता है। हाइड्रोफाइट वो होता है जो जल में पाए जाते हैं पौधे, उनको हाइड्रोफाइट कहा जाता है। तो नाम याद रखेंगे, ज़ीरोफाइट मतलब मरुस्थल में शुष्क क्षेत्र में उगने वाले पौधे होते हैं, हाइड्रोफाइट जो जल में उगते हैं, और हेलोफाइट वो होते हैं जो कि नमक वाली मिट्टी में उगते हैं।
ईईजी क्या होता है? ईईजी का फुल फॉर्म ही पहले याद रखिएगा। इसका फुल फॉर्म होता है इलेक्ट्रो इंसेफेलोग्राम, इलेक्ट्रो इंसेफेलोग्राम, ठीक है, ये ना फुल फॉर्म है। इससे क्या पता चलता है? ईईजी से मस्तिष्क की गतिविधि की जानकारी मिलती है, ब्रेन की जानकारी मिलती है। जबकि ईसीजी से क्या मिलता है? तो ईसीजी का फुल फॉर्म भी याद रखिएगा। ईसीजी का फुल फॉर्म होता है इलेक्ट्रोकार्डियोलॉजी। तो इलेक्ट्रोकार्डियोलॉजी जो होती है, ग्राफी जो होती है, उससे हृदय की जो कार्डियक प्रॉब्लम होती है उनके बारे में पता चलता है। एक और बता देती हूँ, एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, एमआरआई का फुल फॉर्म क्या होता है? तो मैग्निक मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग, ठीक है, मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग। मसल्स में जो दर्द के उपचार में उपयोग किया जाने वाला विकिरण कौन सा होती है, रेडिएशन कौन सी होती है? तो मसल्स के उपचार के लिए इंफ्रारेड रेडिएशन का यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जीवों में अत्यधिक विविधता, जो इतनी डाइवर्सिटी देखी जाती है वो किस वजह से होती है? तो उसका रीज़न होता है, मेन रीज़न होता है उत्परिवर्तन। अब उत्परिवर्तन को हम बोलते हैं इंग्लिश में म्यूटेशन। म्यूटेशन थ्योरी किसने दी थी, क्वेश्चन पूछा जाता है। तो म्यूटेशन थ्योरी किसने दी है? आ, इसको दिया है ह्यूगो डी व्रीज ने, ठीक है। आई थिंक यहाँ लिखा होगा, मे बी शायद नहीं दिखा है यहाँ पे, तो याद रखेंगे उत्परिवर्तन का सिद्धांत किसने दिया था? ह्यूगो डी व्रीज ने सबसे पहले इसकी बात की थी। अब यहाँ पे उत्परिवर्तन में होता क्या है? उत्परिवर्तन में ऐसा होता है कि जब जीन में कोई परिवर्तन आ जाता है, जब जीन में कोई चेंज आ जाता है तो उसकी वजह से एक नए जीव का विकास होता है, यही कहता है उत्परिवर्तनवाद का सिद्धांत। मेंडल की बात हुई तो मेंडल कहाँ के थे? ऑस्ट्रिया, ऑस्ट्रिया के थे, ठीक है। इन्होंने अनुवांशिकता का सिद्धांत दिया था। तो ये किस पे आधारित है? तो ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन पे आधारित है। इन्होंने मटर पे प्रयोग किया था, ठीक है, मटर पे प्रयोग किया था। इन्होंने तीन लॉ दिए थे, तीन लॉ दिए थे, कौन कौन से? Law of dominance, law of segregation, law of independent assortment, ठीक है। ये तीन लॉ इन्होंने दिए थे मेंडल ने। डीएनए की खोज किसने की? तो डीएनए की जो खोज है तो यहाँ पे ऑप्शन हो जाएगा ई वाला, इनमें से कोई नहीं। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि देखिए डीएनए का जो जेम्स वॉटसन और फ्रांसिस क्रिक पढ़ते हैं, इन्होंने क्या किया था, जेम्स वॉटसन ने और फ्रांसिस क्रिक ने, इन्होंने डबल हेलिक्स मॉडल की खोज की थी, ठीक है। डबल हेलिक्स मॉडल की खोज किसने की है? जेम्स वॉटसन ने की थी। एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे है कि आ, मिल बन सकता है कि हरविंद खुराना जो है, हरगोविंद खुराना, इनको 1968 में नोबेल प्राइज़ दिया गया था क्योंकि इन्होंने क्या किया था कि कृत्रिम जीन का संश्लेषण किया था, मतलब जीन को बनाया था लाइब्रेरी लैब में। तो हर हरगोविंद खुराना जो इंडिया के हैं, इनको नोबेल प्राइज़ भी दिया गया। तो यहाँ पे पॉइंट, वो पॉइंट क्लियर रखिएगा कि डीएनए की जो डबल हेलिक्स मॉडल है उसका खोज जेम्स वॉटसन और फ्रांसिस क्रिक ने किया था। और जबकि डीएनए का सबसे पहले यूज़ पहचान किसने की थी, तो 1869 में फ्रेडरिक मिस्चर ने की थी, ठीक है। फ्रेडरिक मिस्चर ने, इन्होंने पहले इसका नाम डी डीएनए नहीं दिया था, न्यूक्लिन कहा था इसको पहले। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जीव कोशिकाओं में अनुवांशिक लक्षणों के नियंत्रण में निम्नलिखित में से कौन सा उत्तरदायी है, मतलब जो हेरिडिटी सिम्टम्स होते हैं उनके उनको कौन कंट्रोल करता है, तो उनको डीएनए द्वारा कंट्रोल किया जाता है, डीएनए ही मैनेज करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यकृत और मांसपेशियों में ऊर्जा जमा होती है, तो जो लीवर है और जो मसल्स हैं उनमें एनर्जी स्टोर होती है किस फॉर्म में, ग्लाइकोजन के फॉर्म में। ग्लाइकोजन के फॉर्म में एनर्जी स्टोर होती है। अभी मैंने बताया भी था कि ग्लाइकोजन ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में कौन कन्वर्ट करता है, इंसुलिन कन्वर्ट करता है।
नेक्स्ट, मानव शरीर में कितना पानी होता है? तो सत्तर परसेंट पानी होता है, सत्तर परसेंट पानी पाया जाता है। नेक्स्ट, विटामिन जो रक्त के थक्के बनने में मदद करता है, तो रक्त के थक्के बनने में कौन सा विटामिन मदद करता है? विटामिन के मदद करता है। विटामिन के की बात हुई तो उनका रासायनिक नाम याद रखिएगा, फिलोक्विनोन, फिलोक्विनोन इसका नाम होता है, इसका रासायनिक नेम होता है, केमिकल नेम होता है। इसकी कमी से ही जो रक्त का थक्का जो जमता है वो विटामिन के की वजह से जमता है। अगर ब्लड में रक्त का थक्का नहीं बन रहा है तो इसका मतलब विटामिन के की कमी है। अच्छा, एक और चीज़, एक क्वेश्चन बनता है कि कौन सा विटामिन हमारे शरीर में पाया जाता है, तो विटामिन के और विटामिन डी। विटामिन डी त्वचा में संश्लेषित होता है। अभी इसके ऊपर काफ़ी क्वेश्चन पूछे गए हैं विटामिन से, तो उनको जरूर कर लीजिएगा। प्रतिस्कंदक विषयों के लिए प्रतिकारक, अब बहुत हिंदी है लेकिन आपको इतना याद रखना है कि एंटीडोट, एंटीडोट के रूप में किसका यूज़ किया जाता है, तो तो एंटीडोट के रूप में विटामिन के का यूज़ किया जाता है, ठीक है, विटामिन के का यूज़ किया जाता है। विटामिन डी की कमी से कौन सा रोग होता है? तो विटामिन डी की कमी से रिकेट्स रोग होता है। विटामिन ए की कमी से कौन सा होता है? तो रतौंधी रोग हो जाएगा या ज़ीरोप्थैलिया करके रोग होता है। और विटामिन ई में क्या होता है? जनन शक्ति कमज़ोर, ये सारी समस्याएँ होती हैं। निम्नलिखित में से किस विटामिन को निम्नलिखित में से किस विटामिन को अर्गो कैल्सीफेरॉल कहा जाता है? देखिए कैल्सीफेरॉल जो होता है वो विटामिन डी को कहा जाता है। अब यहाँ पे दो आपको याद रखने हैं, एक तो है कॉली कैल्सीफेरॉल, एक है आ, ये अर्गो कैल्सीफेरॉल। तो अर्गो कैल्सीफेरॉल जो होता है वो डी टू को कहा जाता है, ठीक है, किसको कहा जाता है? डी टू को कहा जाता है, जबकि डी थ्री को क्या कहा जाता है? कॉली कैल्सीफेरॉल कहा जाता है। ये देखिए डी टू को क्या कहते हैं? अर्गो कैल्सीफेरॉल कहते हैं, जबकि डी थ्री को कॉली कैल्सीफेरॉल कहते हैं। बी ट्वेल्व की बात हुई थी उस क्वेश्चन में, तो बी ट्वेल्व का क्या होता है? साइनोकोबालामिन होता है, साइनोकोबालामिन इसका होता है। विटामिन सी का क्या केमिकल नेम होता है आप कमेंट करके बताइएगा। मानव शरीर में विटामिन ए भंडारित होता है, विटामिन ए कहाँ स्टोर होता है? तो विटामिन ए लीवर में स्टोर होता है। विटामिन ए का नाम क्या है? रेटिनॉल है, ठीक है, केमिकल नेम क्या है? रेटिनॉल है। इसकी कमी से कौन सा रोग होता है? रतौंधी होता है, संक्रमण जो रोग प्रतिरोधक क्षमता है वो कमज़ोर होती है, मतलब इन्फेक्शन का खतरा बढ़ जाता है। और इसके अलावा ज़ीरो ज़ीरोथैल्मिया नामक रोग होता है, ठीक है, इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा भी गया है। जैसे अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पे आ भी गया कि रेटिनॉल, रेटिनॉल किसको बोलते हैं? विटामिन ए को बोलते हैं, विटामिन ए को। इससे ज़ीरोथैल्मिया होता है, बिल्कुल होता है। टोकोफेरॉल, टोकोफेरॉल किसका रासायनिक नाम है? विटामिन ई का नाम है। इससे बेरी बेरी नहीं होता है, ठीक है। बेरी बेरी रोग किससे होता है? तो बेरी बेरी रोग होता है थायमिन से, बी वन से होता है, ठीक है। साइनोकोबालामिन जो है बी ट्वेल्व, बी ट्वेल्व से रक्त अल्प, अल्पता मतलब एनीमिया होता है। एनीमिया की समस्या किससे आती है? इसकी बी ट्वेल्व की कमी से आती है। अर्गो कैल्सीफेरॉल जो बताया डी, विटामिन डी को बोलते हैं, इसकी कमी से रिकेट्स नामक रोग होता है। सो इस क्वेश्चन में पूछा गया था कौन सा सही सुमेलित नहीं है, तो बी वाला हो जाएगा कि टोकोफेरॉल विटामिन ई को बोलते हैं, इससे बेरी बेरी रोग नहीं होता है, ठीक है। तो यही गलत है, यही हमको बताना था। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन युग में सही सुमेल नहीं है? तो सही सुमेल नहीं है, सबसे पहले हम देखते हैं विटामिन डी। विटामिन डी किसमें पाया जाता है? कॉड लीवर ऑयल में पाया जाता है, बिल्कुल सही। विटामिन ई अंकुरित गेहूं में पाया जाता है, ये भी सही है। विटामिन की, विटामिन के जो है अल्फा, अल्फा अल्फा में पाया जाता है, बिल्कुल सही है। विटामिन जो बी वन है, बी वन जनरली जो संतरा जो होता है, संतरे में विटामिन सी पाया जाता है, लेकिन थोड़ी मात्रा में बी वन भी होता है। तो अगर आप देखें वैसे भी आंसर ई सही हो रहा था क्योंकि मोर देन वन, ये भी सही था, ये भी सही था, ये भी सही था, तो मोर देन वन हो जाएगा, ई वाला आंसर इसका सही हो जाएगा। सो बी वन में जो बी वन है वो संतरे में भी पाया जाता है, सी तो पाया जाता है, उसके अलावा बी वन भी पाया जाता है, इसीलिए ई सही हुआ। जिस विटामिन में कोबाल्ट पाया जाता है तो कोबाल्ट किस में पाया जाता है, बी ट्वेल्व, जिसको साइनोकोबालामिन कहते हैं, बी वन को थायमिन कहते हैं। अब यहाँ पे एक पॉइंट याद रखिएगा कि कोबाल्ट के आइसोटोप का यूज़ कैंसर के ट्रीटमेंट में किया जाता है, ठीक है। कैंसर के ट्रीटमेंट में किसका यूज़ किया जाता है, तो कोबाल्ट के आइसोटोप का यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट, एक स्वस्थ वयस्क शरीर में मनुष्य के रक्त जो ब्लड होता है वो कितना होता है, तो ब्लड पाँच से छः लीटर होता है, जो कि अगर पूछा जाए कितना परसेंट होता है, ये भी क्वेश्चन बनता है कि शरीर के भार का कितना परसेंट होता है, तो सात से आठ परसेंट होता है, ठीक है। अब यहाँ पे ब्लड की बात हुई तो ब्लड के बारे में थोड़ी बातें जान लेते हैं कि ब्लड में क्या पाया जाता है, आरबीसी होता है, डब्ल्यूबीसी होता है और प्लेटलेट्स होते हैं, ठीक है, प्लेटलेट्स होते हैं। आरबीसी का निर्माण कहाँ होता है, तो अस्थि मज्जा में, मतलब बोन मैरो में होता है। और इसका एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि आरबीसी का जीवन काल कितना होता है, तो बीस से एक सौ बीस दिन का होता है। और इसका कब्र किसको बोला जाता है, आरबीसी की कब्र लीवर और स्प्लीन को बोला जाता है, ठीक है। तो ब्लड से रिलेटेड जितने पॉइंट है वो कवर कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ट्रांसफ्यूज़न, जो ट्रांसफ्यूज़न होता है उसमें रक्त ना केवल रक्त के प्रकार, मतलब अगर अगर जो ब्लड डोनेट किया जाता है तो उस टाइम पे केवल ये नहीं देखा जाता है कि क्या ब्लड ग्रुप है, बल्कि उसके साथ में एक और चीज़ देखा जाता है, वो है R H factor. R H factor मतलब आर एच प्लस या आर एच माइनस देखा जाता है। अब इसकी खोज किसने की थी, आर एच फैक्टर की खोज किसने की है, लैंड स्टीनर और वीनर ने की थी। किस बंदर पे इसको देखा था, रीसस बंदर पे देखा था, जिसके बाद इसका नाम आर एच फैक्टर पड़ा। अब आर एच फैक्टर में ऐसा होता है कि अगर किसी का आर एच माइनस है, आर एच माइनस को अगर प्लस वाला दे दिया जाता है तो पहली बार में इतना कोई इफेक्ट नहीं आएगा, लेकिन सेकेंड टाइम में आर एच माइनस वाले व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है अगर ऐसा कुछ होता है तो। अच्छा, ब्लड की बात हुई थी तो यहाँ पे एक पॉइंट और याद रखेंगे कि जो ब्लड ग्रुप ओ होता है इसको डोनर बोला जाता है, यूनिवर्सल डोनर बोला जाता है, जबकि ब्लड ग्रुप ए बी को क्या बोला जाता है, यूनिवर्सल एक्सेप्टर बोला जाता है। मतलब ये प्राप्त करता है, ये सबसे प्राप्त कर सकता है, और जो ब्लड ग्रुप ओ है ये डोनेट कर सकता है। निम्न में से रक्तदाब का मतलब ब्लड प्रेशर का मापक यंत्र क्या होता है, तो ब्लड प्रेशर को मापने की इकाई को स्फिग्नोमैनोमीटर कहते हैं, स्फिग्नोमैनोमीटर कहते हैं। ये एनीमोमीटर जो होता है इससे हवा की गति को मापा जाता है, एमीटर से करंट को मापा जाता है। स्फिग्नोमैनोमीटर के बारे में एक पॉइंट याद रखेंगे कि इसमें जो नॉर्मल होता है वो कितना होता है ब्लड प्रेशर, एक सौ बीस अस्सी होता है। एक सौ बीस का मतलब होता है सिस्टोल, सिस्टोल को हिंदी में प्रकुंचन कहते हैं और डायस्टोल को प्रसारण कहते हैं। तो सिस्टोल और डायस्टोल कितना होता है, अगर पूछा जाए सिस्टोल कितना होता है तो एक सौ बीस होता है और डायस्टोल कितना होता है, अस्सी होता है। इसको कौन से यंत्र से नापते हैं, मतलब ब्लड प्रेशर को स्फिग्नोमैनोमीटर से मापते हैं।
सो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किडनी से पर मिनट कितना ब्लड फ्लो होता है, तो किडनी से 1200 सीसी आंसर हो जाएगा, ठीक है। कि अगर पूछा जाए कि कितने लीटर ये शुद्ध को रक्त करता है किडनी एक दिन में, तो हर दिन 1500 लीटर करता है, लगभग डेढ़ लीटर टॉयलेट तब्दील करता है। तो ये पूरा किडनी का काम होता है। यहाँ से किडनी के बारे में एक पॉइंट पूछा जाता है कि किडनी की यूनिट क्या होती है, ठीक है, स्ट्रक्चरल यूनिट क्या होती है, तो नेफ्रॉन होती है। Nephron is the structural unit of kidney, kidney की स्ट्रक्चरल यूनिट नेफ्रॉन होती है। इंसुलिन की बात करते हैं तो इंसुलिन क्या है, तो इंसुलिन एक हार्मोन होता है जो कि मैंने अभी बताया, पेनक्रियास से निकलता है, अग्नाशय से निकलता है। अब यहाँ पे आपको हार्मोन ऑप्शन में नहीं मिलेगा, तो जो हार्मोन होते हैं वो प्रोटीन ही होते हैं, तो आंसर हो जाएगा डी। निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन है, कौन सा हार्मोन है, तो इंसुलिन हार्मोन होता है जो कि पेनक्रियास से निकलता है। अब यहाँ इन्वर्टेज की बात हुई तो थोड़ा सा केमिस्ट्री रिवाइज कर लेते हैं। इन्वर्टेज एक एंजाइम होता है जो कि क्या करता था, शुगर को ग्लूकोज में कन्वर्ट करता था, ठीक है, शुगर को ग्लूकोज में कन्वर्ट करता था एंड then glucose को आ, जो फर्मेंट करके एथेनॉल बनता था या अल्कोहल बनता था, उसके लिए जाइमेज एंजाइम काम करता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वुमेन सेक्स हार्मोन कौन सा होता है, तो एस्ट्रोजन होता है। सो, महिलाओं में कौन कौन से पाए जाते हैं, एस्ट्रोजन है, प्रोजेस्ट्रॉन है और उसके अलावा रिलैक्सिन है, ये कुछ हार्मोन पाए जाते हैं। अब यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सा हार्मोन स्तन ग्रंथियों से दुग्ध का स्राव होने में भूमिका निभाता है, तो इसको बोलते हैं ऑक्टी ऑक्सीटोसिन। ऑक्सीटोसिन का ही मात्रा, ऑक्सीटोसिन के ही इंजेक्शन दिए जाते हैं जो गाय वगैरह जो दुधारू पशु होते हैं उनको ऑक्सीटोसिन के इंजेक्शन दिए जाते हैं, इन्हें पिटोसिन भी कहते हैं, ठीक है। तो जिसके द्वारा मतलब ये जो कि गलत तरीका होता है बिल्कुल भी, तो ये इसका आंसर हो जाएगा ऑक्सीटोसिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस हार्मोन में आयोडीन मिलता है, तो आयोडीन कौन से हार्मोन से निकलता है, थायरॉक्सिन हार्मोन से। अब थायरॉक्सिन हार्मोन कहाँ से रिलीज होता है, जो थायराइड ग्लैंड होती है, थायराइड ग्लैंड कहाँ पाई जाती है, ये गले में पाई जाती है, गले में लैरिनिक्स के नीचे पाई जाती है। तो गले वाले पार्ट में ट्रैकिया के दोनों ओर थायराइड ग्लैंड होती है, जहाँ से थायरॉक्सिन हार्मोन निकलता है। थायरॉक्सिन हार्मोन में किसकी मात्रा पाई जाती है, आयोडीन की मात्रा पाई जाती है। एक क्वेश्चन बनता है कि आयोडीन की कमी से कौन सा रोग होता है, तो घेंगा नामक रोग हो जाता है। पिट्यूटरी ग्लैंड किसको बोलते हैं, तो पिट्यूटरी ग्लैंड जो पीयूष ग्रंथि होती है ये मस्तिष्क में पाई जाती है, कहाँ स्थित होती है, तो मस्तिष्क में स्थित होती है और इसको मास्टर ग्लैंड भी कहते हैं। तो इसका भी आंसर डी हो जाएगा, मस्तिष्क में है। ये भी एक एंडोक्राइन ग्लैंड होती है और ये हाइपोथैलेमस के नीचे पाई जाती है मस्तिष्क में। प्रकाश संश्लेषण होता है तो प्रकाश संश्लेषण फोटोसिंथेसिस कहाँ होता है, तो क्लोरोप्लास्ट में होता है, पत्तियों में जो क्लोरोप्लास्ट होता है वहाँ पे होता है। माइटोकॉन्ड्रिया को क्या बोलते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया को पावर हाउस ऑफ सेल बोलते हैं। न्यूक्लियस को मैनेजर बोलते हैं सेल का। अब यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रकाश संश्लेषण का उत्पो उपो उत्पाद क्या होता है, मतलब बाई प्रोडक्ट क्या होता है। तो प्रकाश संश्लेषण के लिए फोटोसिंथेसिस के लिए आपको रिएक्शन याद होनी चाहिए कि सी ओ टू और पानी मिल करके क्या बनाते हैं, ग्लूकोज और पानी और ऑक्सीजन निकालते हैं। तो ऑप्शन में यहाँ पे ऑक्सीजन ऑप्शन में था, इसीलिए ऑक्सीजन आंसर हो जाएगा इसका कि बाई प्रोडक्ट क्या मिलता है, ऑक्सीजन मिलता है फोटोसिंथेसिस में। सौर ऊर्जा एटीपी में बदलती है। अब यहाँ देखिएगा जो जो सनलाइट होती है, सन एनर्जी होती है, सोलर एनर्जी होती है, वो एटीपी में बदलती है। कहाँ बदलती है, तो प्लांट की बात हो रही है तो प्लांट में सारा काम कहाँ होता है, क्लोरोप्लास्ट में होता है। क्लोरोप्लास्ट में क्लोरोफिल पाया जाता है, क्लोरोफिल वर्णक पाया जाता है, जिसके कारण पत्तियों का रंग हरा होता है। अब राइबोसोम की बात हुई है तो राइबोसोम को प्रोटीन फैक्ट्री बोलते हैं और ये जो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है आर ई आर पे ये होता है राइबोसोम। और माइटोकॉन्ड्रिया हो गया। एक और क्वेश्चन बनता है कि जो इनका खुद का डीएनए किसका होता है, तो खुद का डीएनए एक तो न्यूक्लियस का होता है, उसके अलावा माइटोकॉन्ड्रिया का होता है, उसके अलावा प्लास्टिड का होता है।
अच्छा, यहाँ एटीपी की बात हुई थी तो एटीपी का फुल फॉर्म क्या होता है? एटीपी जो एनर्जी है उसकी यूनिट होती है, हमारी बॉडी में जो एनर्जी होती है उसकी यूनिट होती है, उसको एनर्जी की करेंसी कह सकते हो आप, इसको बोलते हैं एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट। फुल फॉर्म होता है एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट। नेक्स्ट क्वेश्चन है कोशिका, कोशिका का सेल का शक्ति स्रोत क्या होता है? हिंदी में दे रखा भी, इंग्लिश में होता है तो सभी बता लेते हैं। पावर हाउस ऑफ सेल किसको कहते हैं? तो power house of cell mitochondria को कहते हैं। सेल वॉल कोशिका भित्ति मतलब सेल वॉल किसमें होती है? प्लांट में होती है, प्लांट सेल में होती है, एनिमल सेल में नहीं होती है। सेल वॉल जो होती है प्लांट सेल में किसकी बनी होती है? सेलुलोज की बनी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फीटस किसमें होता है? प्लांट के किस पार्ट में फीटस पाया जाता है? तो भ्रूण किसमें पाया जाता है? बीज में होता है, ठीक है। सीड में ही जो वो ओवरी जो होता है वो फल बनता है और सीड में भ्रूण होता है आगे आने वाला। निम्नलिखित में से कौन सा प्रतिजैविक औषधि है, मतलब एंटीबायोटिक है? तो एंटीबायोटिक में सल्फा ग्वानिडीन आ जाएगा, जिसका क्वेश्चन अभी हमने पहले भी किया था। पेनिसिलियम तो होता ही है, सल्फा ग्वानिडीन हो जाता है और क्लोरैम्फेनिकॉल हो जाएगा, क्लोरैम्फेनिकॉल। तो दो ऑप्शन हो रहे हैं, इसी वजह से इसका आंसर ई हो रहा है। अच्छा, यहाँ पे क्विनीन की बात हुई है, इसको क्विनैन भी लिखा हुआ मिल सकता है। तो क्विनीन जो होता है ये मलेरिया के उपचार में यूज होता है। ये कौन से पेड़ों से प्राप्त किया जाता है? सिनकोना पेड़ की छाल से प्राप्त किया जाता है। तो सिनकोना पेड़ की छाल से क्या प्राप्त किया जाता है? कुनैन की जो दवा है, क्विनीन दवा बनाई जाती है, इसका यूज मलेरिया के उपचार में किया जाता है। टाइफाइड और कॉलेरा जो है वो कौन सी बीमारी है? वो वाटर जनरेटेड डिसीज होती है, पानी से पैदा होने वाली बीमारी होती है। टाइफाइड जो है, टाइफाइड जो बीमारी है वो कौन से बैक्टीरिया से होती है? ये दोनों ही जीवाणु जनित रोग होते हैं, मतलब बैक्टीरिया से होने वाले रोग होते हैं। तो टाइफाइड में सल्मोनेला टाइफी बैक्टीरिया से होता है, जबकि कॉलेरा जो बीमारी है वो विब्रियो कॉलेरी नामक बैक्टीरिया से होता है। मनुष्य में अल्फा टॉक्सिन जो खाद्य विषाक्तन द्वारा समानता कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो जो अल्फा टॉक्सिन जो होता है, पॉइजन होता है, उससे क्या प्रभावित होता है? लीवर प्रभावित होता है। नेक्स्ट लिम्फोसाइट, लिम्फोसाइट किसको बोलते हैं? डब्ल्यूबीसी को ही लिम्फोसाइट बोलते हैं। एक्चुअली होता क्या है, जो लिम्फ हमारी बॉडी में एक लिक्विड होता है लिम्फ, लिम्फ में आ, क्या पाए जाते हैं? आरबीसी नहीं पाई जाती, डब्ल्यूबीसी पाई जाती है, ठीक है। लिम्फोसाइट जो होते हैं, लिम्फोसाइट का निर्माण कहाँ होता है? तो लिम्फोसाइट बोन मैरो में भी बनता है, लीवर में भी बनता है और स्प्लीन में भी बनता है। इसीलिए आंसर इसका हो जाएगा ई, मोर देन वन। एक और बात, आरबीसी का निर्माण कहाँ होता है? तो आरबीसी का निर्माण बोन मैरो में होता है सिर्फ। उनकी जो मृत्यु होती है आरबीसी की मृत्यु, वो लीवर और स्प्लीन में होती है। और जबकि डब्ल्यूबीसी की बात करें तो डब्ल्यूबीसी की मृत्यु कहाँ हो जाती है? ब्लड में हो जाती है, सीधे सीधे ब्लड में मर जाते हैं। तो ये आपको ये इतने पॉइंट याद रखने थे यहाँ से। और डब्ल्यूबीसी का काम क्या होता है कि शरीर में जो होने वाली रोग बीमारियाँ होती हैं उनसे लड़ने में ये या रोग प्रतिरोधक क्षमता में ये मदद करता है। ओंकोजीन की बात करते हैं तो ओंकोजीन किससे संबंधित है? कर्क रोग से संबंधित है। ओंकोजीन जो होता है ये एक प्रकार का जीन होता है, असमान जीन होता है जो कैंसर के लिए उत्तरदायी होता है, ओंकोजीन। अब ओंकोजीन से क्वेश्चन बनता है ओंकोलॉजी क्या होती है? तो ओंकोलॉजी कैंसर के अध्ययन को बोलते हैं। ब्लड कैंसर जिसको लुके, लुकेमिया बोलते हैं, इसके लिए कौन सा आइसोटोप हेल्पफुल होता है? तो अभी मैंने बताया था कोबाल्ट तो होता ही होता है, उसके अलावा फॉस्फोरस थर्टी टू का भी यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो ब्लड कैंसर के लिए phosphorus thirty two and cobalt sixty का यूज़ किया जाता है, इसीलिए इसका आंसर हो जाएगा मोर देन वन। नेक्स्ट है कि कौन इनमें से कौन है जो कि कैंसर को पैदा भी कर सकता है और उसको उसको खत्म भी कर सकता है, उसका उपचार भी कर सकता है। तो तंबाकू तो होगा नहीं क्योंकि ये पैदा कर सकता है लेकिन इसको खत्म नहीं किया जा सकता है, इससे कैंसर खत्म नहीं होता है। अल्कोहल भी नहीं होगा। तो इसका आंसर हो जाएगा आयनीय विकिरण, मतलब आयोनाइज्ड जो रेडिएशन होती है, रेडिएशन का जब ज़्यादा यूज़ होता है तो उससे भी कैंसर रोग हो जाता है और रेडिएशन की मदद से जो कैंसर या जो गिल्टी वगैरह होती है उनको खत्म किया जा सकता है। तो कैंसर का ट्रीटमेंट भी किया जा सकता है रेडिएशन से, और रेडिएशन जब ज़्यादा लंबे समय तक अगर मतलब बॉडी में जाती रहती है तो उससे कैंसर भी हो सकता है। तो दोनों काम करता है।
सो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सहज प्राणी का परिवर्धन कौन सा होता है? तो प्राणी की स्वपोषी क्रिया जो
जो ऑटोट्रॉफ प्रोसेस होता है उसको हम कहते हैं सहज प्राणी का संवर्धन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शरीर का जो टेम्परेचर है उसको कंट्रोल कौन करता है? शरीर के टेम्परेचर को कंट्रोल करने का काम माइंड का हाइपोथैलेमस करता है। तो बी आंसर हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे और पॉइंट भी क्लियर कर लीजिएगा, थैलेमस फिर क्या करता है? थैलेमस का काम होता है जो दर्द, ठंडा, गर्म, ये जो बाहर वाली क्रियाएं होती हैं उनके बारे में पता लगाने का काम करता है थैलेमस। सेरेबेलम का काम क्या होता है? संतुलन बनाने का काम करता है, जो बैलेंसिंग का काम होता है वो सेरिबेलम करता है। मेडुला ऑब्लांगेटा, मेडुला ऑब्लांगेटा से क्वेश्चन बनता है। तो ये सबसे पीछे का पार्ट होता है, माइंड के सबसे पीछे का पार्ट होता है। और इसका काम होता है मेटाबॉलिज्म को, मेटाबॉलिज्म को कंट्रोल करना, या उसके अलावा जो श्वसन का नियंत्रण करना, या आहार नाल का जो पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट होता है, जो हार्ट बीट होती है, उनको कंट्रोल करना मेडुला ऑब्लांगेटा का काम होता है। अगेन ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है कि टेम्परेचर को कौन कंट्रोल करता है, तो हाइपोथैलेमस करता है। अच्छा, हाइपोथैलेमस ये भी देखता है कि कौन से हार्मोन का हार्मोन कितनी मात्रा में निकलेंगे, मतलब ज़्यादा जहाँ कमी होती है वहाँ ज़्यादा निकालने को कहता है, और जहाँ कम निकलते हैं वहाँ ज़्यादा करने को कहता है। लैंगिक जनन से अनुवांशिक विचरण कैसे होता है? तो लैंगिक जनन का मतलब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में जो जीन्स वगैरह हैं उनका वो कैसे विचरण करते हैं, तो जी इनके सम्मिश्रण से, ब्लेंडिंग से भी होता है, क्रोमोसोम में बदलाव हो जाता है तो उससे भी होता है, और जीन के मिश्रण यानी कि सफलिंग से भी होता है, तो ऑल ऑफ these हो जाएगा। नेक्स्ट, पार्किंसन बीमारी के उपचार के विकास के लिए किसको नोबेल प्राइज़ दिया गया था? तो पार्किंसन बीमारी के उपचार के लिए कार्लसन को नोबेल प्राइज़ दिया गया था। कार्लसन को दिया गया था। कब दिया गया था? 2000 में दिया गया था, सन 2000 में पार्किंसन बीमारी के लिए दिया गया था। नेक्स्ट है, कौन सा दिन डायबिटीज़ दिवस के रूप में मनाया जाता है? डायबिटीज़ दिवस के रूप में 14 नवंबर को मनाया जाता है। ठीक है, जो बाल दिवस होता है उसी को ही डायबिटीज़ दिवस विश्व मधुमेह दिवस के रूप में मनाया जाता है। सबसे छोटा जीव जो स्वयं विकास और प्रजनन करने में समर्थ है तो वो है माइक्रोप्लाज्मा। माइक्रोप्लाज्मा जो है वो खुद से डेवलपमेंट और रिप्रोडक्शन कर, खुद ही कर सकता है। इसको, इसका आंसर क्या हो जाएगा? माइकोप्लाज्मा। विषाणु वायरस को क्या बोलते हैं? वायरस को सजीव और निर्जीव के बीच की कड़ी बोला जाता है। जीवाणु की खोज सबसे पहले किसने की थी? ल्यूवेनहॉक ने की थी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसके सेल में कोई एंजाइम नहीं पाया जाता है? तो वायरस के सेल में कोई भी एंजाइम नहीं पाया जाता है। ठीक है, शैवालों के अध्ययन को क्या कहते हैं? एल्गे के जो स्टडी है उसको क्या बोला जाता है? आप कमेंट करके बताइएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन है कि बिल और मेलिंडा ने, मेलिंडा गेट्स फाउंडेशन ने आवाहन नामक जो कार्यक्रम है वो किसके लिए शुरू किया था? तो वो शुरू किया है एचआईवी और एड्स के लिए। अब यहाँ पे फुल फॉर्म याद रखिएगा, acquired acquired immune deficiency syndrome AIDS का फुल फॉर्म होता है, एचआईवी का फुल फॉर्म होता है ह्यूमन इम्यूनो डिफिशियंसी वायरस। ठीक है, अब ये इसके बारे में एक पॉइंट आपको ये याद रखना था कि एलिसा नाम का जो टेस्ट होता है वो किसके लिए होता है? वो इसी से संबंधित है।
सो एलिसा नाम का टेस्ट जो है वो किससे संबंधित है? वो इसी से संबंधित है, ठीक है। डेंगू की बात हो रही है तो डेंगू जो अर्बो वायरस है उससे होता है। पोलियो, पोलियो भी वायरस से होने वाली डिसीज़ है। और फाइलेरिया जो होता है तो फाइलेरिया जो है वो हेलीमेंथिस से होने वाली बीमारी होती है। नेक्स्ट है सर्वप्रथम मानव हृदय का प्रत्यारोपण यानी कि जो हार्ट ट्रांस ट्रांसप्लांटेशन है वो किसने किया था? हार्ट को ट्रांसप्लांट किसने किया था सबसे पहले, कहाँ हुआ है? तो साउथ अफ्रीका में हुआ था। किसने किया था? बर्नार्ड ने किया था, क्रिश्चियन बर्नार्ड ने किया था। जीवाणु की खोज किसने की थी? तो जीवाणु की मतलब बैक्टीरिया की खोज सबसे पहले ल्वेन हॉक ने की है, ल्वेन हॉक ने की है और इन्होंने ही लिविंग सेल की भी खोज की थी सबसे पहले। डेड सेल को सबसे पहले किसने देखा आप कमेंट करके बताएंगे। सेवनटीन सिक्सटीन सेवेंटी सिक्स में इन्होंने सबसे पहले बैक्टीरिया की पहचान की थी। नेक्स्ट बायो बायोडिग्रेडेबल जो वेस्ट होता है उसको ख़त्म करने में या उससे कोई उपयोगी पदार्थ बनाने में कौन हेल्पफुल होता है? तो बायोडिग्रेडेबल को ख़त्म करने में बैक्टीरिया हेल्पफुल होता है। जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म बैक्टीरिया होते हैं वो बायो बायोडिग्रेडेबल सब्सटेंस को ख़त्म करने में या उनको उपयोगी बनाने में हेल्प करते हैं। कड़ीय तत्व जिसको पर्टिकुलेट मैटर बोलते हैं, पर्टिकुलेट मैटर जो होता है वो किससे संबंधित होता है? वो एक एक पॉल्यूटेंट होता है जो कि एयर पॉल्यूटेंट होता है, ठीक है। आंसर हो जाएगा बी, एयर पॉल्यूटेंट होता है। वेस्कुलर पौधों में पानी कौन ऊपर ले जाता है? तो पानी को ऊपर ले जाने का काम जाइलम करता है, जबकि खाना जो बनता है प्लांट की पत्तियों में बनता है तो उसको वो प्लांट के सभी जगह ले जाने का काम कौन करता है? फ्लोएम करता है। तो जाइलम का काम क्या होता है? नीचे से ऊपर जाना, मतलब रूट से वाटर को, वाटर एंड मिनरल को ऊपर तक लेके जाना। सेल्सियस स्केल पर मानव का सामान एवरेज जो टेम्परेचर होता है वो कितना होता है? तो एवरेज टेम्परेचर 35 डिग्री से 37 डिग्री सेल्सियस तक होता है और इसके अकॉर्डिंग इसका आंसर हो जाएगा सी वाला, 36.9 डिग्री सेल्सियस। अगर हम फॉरेनहाइट में बात करें तो 98.6 या फिर 98.4 ऑप्शन में मिल सकता है। अच्छा, फॉरेनहाइट से सेल्सियस बनाने के लिए रिलेशन क्या होता है कि Fahrenheit is equal to nine by five C plus बत्तीस, ये फॉर्मूला होता है। अगर सेल्सियस पता है तो आप फॉरेनहाइट निकाल सकते हो। सर्वदाता यानी कि डोनर किसे कहते हैं? तो अभी मैंने बताया भी था, जो डोनर होता है वो ब्लड ग्रुप ओ को बोला जाता है। और यूनिवर्सल एक्सेप्टर किसको बोला जाता है? Universal acceptor blood group A B को बोला जाता है। ये अभी रिसेंट में ही क्वेश्चन पूछे गए हैं। हड्डियों की पढ़ाई जो होती है वो उसको, हड्डियों के अध्ययन को, बोन्स के स्टडी को क्या बोला जाता है? ऑस्टियोलॉजी बोला जाता है, ऑस्टियोलॉजी। अब यहाँ पे और जो दे रखे हैं उनके बारे में जान लेते हैं। ऑरोलॉजी का मतलब क्या होता है? पर्वतों के अध्ययन को ऑरोलॉजी बोलते हैं। सेरोलॉजी क्या होता है? तो जो रुधिर होता है, जो ब्लड होता है, ब्लड सीरम के अध्ययन को सेरोलॉजी बोलते हैं। और जबकि जियोलॉजी क्या होता है? वो अर्थ के अंदर अंदर की संरचना होती है उसको, जियो का मतलब होता है मतलब पृथ्वी, तो पृथ्वी के आंतरिक संरचना के अध्ययन को जियोलॉजी कहा जाता है।
नेक्स्ट है कि जो स्पाइनल कॉर्ड होती है, कशेरुक रज्जु होती है स्पाइनल कॉर्ड, उसमें कितने जोड़ी न्यूरॉन्स होते हैं, ठीक है। अब कितने पेयर ऑफ न्यूरॉन्स होते हैं, तो यहाँ पे थर्टी वन हो जाएगा, थर्टी वन हो जाएगा। अगर आता है कि रीढ़ रीढ़ की हड्डी में कितनी हड्डियाँ होती हैं, कितनी जोड़ी हड्डियाँ होती हैं, तो वहाँ कुल हड्डियों की संख्या जो स्टार्टिंग में होती है वो तैंतीस होती है। तो ये याद रखिएगा, थोड़ा सा कन्फ्यूजन रहता है लोगों को थर्टी वन और थर्टी थ्री में, लेकिन अगर तंत्रिकाएँ पूछा जा रहा है, न्यूरॉन पूछा जा रहा है, तो इसका आंसर इकतीस हो जाएगा। नेक्स्ट है मनुष्य के जीवन काल में कितने दांत दो बार आते हैं, मतलब दूध के दांत कितने होते हैं, ओवरऑल पूछे जा रहा है आंसर, क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि दूध के दांत कितने होते हैं, तो बीस होते हैं। तो बीस जो दांत होते हैं वो लाइफ में दो बार आते हैं, उसके अलावा बाकी के जो बारह दांत होते हैं वो एक बार ही निकलते हैं। मनुष्य की खोपड़ी में कितनी अस्थियाँ होती हैं, तो मनुष्य की खोपड़ी में उनतीस अस्थियाँ होती हैं, उनतीस बोन होती हैं, लेकिन ऑप्शन में उनतीस नहीं है तो उसके अकॉर्डिंग ट्वेंटी एट हो जाएगा। हालांकि अगर ई ऑप्शन होता तो आप ई चूज करते, नन ऑफ these. अब स्कल में कौन कौन सी होती है, तो यहाँ पे क्रेनियम में जो कपाल में कपाल में आठ होती हैं, मुंह में चौदह होती हैं, कंटिका गले में जो हाइड नाम की हड्डी होती है वो एक होती है, और कान में तीन हो छः होती हैं, ठीक है, छः होती हैं। अब यहाँ पे आपको एक पॉइंट याद रखना है कि सबसे जो बड़ी हड्डी है उसको फीमर बोलते हैं, सबसे छोटी हड्डी कौन सी होती है, स्टेप्स होती है, जो कि कान में पाई जाती है। मनुष्य के शरीर में पैर की हड्डी जो होती है, पैर की हड्डी कैसी होती है, वो ठोस होती है, पैर की हड्डी ठोस होती है। नेक्स्ट है कि 20 वर्ष की आयु में मानव शरीर में हड्डियों की संख्या कितनी होगी, दो सौ छः हो जाती है। तो आंसर हो जाएगा नन ऑफ these, क्योंकि बड़े होकर के जो हड्डियों की संख्या है वो दो सौ छः होती है। निम्नलिखित में से कौन सा मनुष्य में अवशेषी अंग है, मतलब जो बचा हुआ अंग है जो कि पहले लुप्त हो चुका है लेकिन कहीं ना कहीं है, वो कौन कौन से हैं, इंसीजर है, यानी कि चपटे जो दांत होते हैं वो अवशेषी अंग में आते हैं। जैविक सिस्टम में रासायनिक क्रिया की प्रक्रिया को तेज करने का मतलब, जो अगर हम देखें जो बायोलॉजिकल प्रोसेस होता है हमारी बॉडी में, उसमें केमिकल रिएक्शन को तेज करने के लिए कौन कौन काम करता है, तो एंजाइम काम करते हैं। एंजाइम का काम ही क्या होता है, enzyme are those bio catalyst, ये बायो कैटलिस्ट होते हैं जो कि क्या करते हैं, जो कि कॉम्प्लेक्स फूड को सिंपल फूड में तोड़ते हैं। जो खट्टे फलों में पाया जाता है उस विटामिन को क्या कहते हैं, विटामिन सी होता है। विटामिन सी का केमिकल नेम क्या होता है, एस्कॉर्बिक एसिड होता है। ये चर्म रोग जो होता है, स्किन की डिसीजेज होती हैं, उसके लिए भी, उसको सही करने में भी हेल्प करता है। दूध किसका घटिया स्रोत है, अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन उल्टा करके पूछा गया है, दूध किसका अच्छा स्रोत नहीं, घटिया स्रोत है। तो दूध विटामिन सी, दूध में विटामिन सी की मात्रा नहीं पाई जाती है, तो उस हिसाब से इसका इसकी मात्रा एकदम ना के बराबर होती है, तो ये विटामिन सी का घटिया स्रोत, पुअर सोर्स हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या होता है, तो एस्कॉर्बिक एसिड होता है। यहाँ पे बात हुई है थायमिन की, तो थायमिन किसका नाम होता है, केमिकल नेम होता है बी वन का होता है। सिट्रिक एसिड नींबू में पाया जाता है, टर्टरिक एसिड टमारिंड यानी कि इमली में पाया जाता है। एलोनिन क्या होता है, एलोनिन कहाँ से प्राप्त होता है, तो डहेलिया की जड़ों से प्राप्त होता है, डहेलिया की जड़ों से प्राप्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अस्सी परसेंट से अधिक सेल में पाया जाने वाला पदार्थ क्या होता है, किसी भी सेल में जो अस्सी परसेंट से ज़्यादा क्या पाया जाता है, तो पानी पाया जाता है। हमारी बॉडी में भी सत्तर परसेंट से ज़्यादा पानी होता है और सेल के अंदर भी अस्सी परसेंट से ज़्यादा पानी होता है।
सेल की बात हुई तो सेल से रिलेटेड दो तीन पॉइंट कवर कर लीजिएगा कि माइटोकॉन्ड्रिया को पावर हाउस ऑफ सेल कहते हैं, राइबोसोम को प्रोटीन की फैक्ट्री कहते हैं, उसके अलावा लाइसोसोम को सुसाइड बैग कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निषेचन की क्रिया कहाँ पे होती है, यानी कि फर्टिलाइजेशन कहाँ पे होता है, तो फर्टिलाइजेशन ओविडक्ट में होता है, अंडवाहिनी में होता है, ठीक है। जबकि, अगर जो बच्चे का विकास होता है वो कहाँ होता है, वो यूट्रस में होता है, बच्चेदानी में होता है। आधुनिक मनुष्य का पूर्वज है, तो आधुनिक मनुष्य का जो पूर्वज है वो कौन है, क्रोमैग्नॉन मनुष्य है, क्रोमैग्नॉन मनुष्य। नेक्स्ट, विकास का मुख्य कारक क्या है, तो विकास का मुख्य कारक हो जाएगा प्राकृतिक वरण, जो नेचुरल सिलेक्शन वाला है थ्योरी, वो उसका मेन जो डेवलपमेंट का मेन जो ऑर्गेनिक डेवलपमेंट है या एवोल्यूशन कहते हैं, एग्जैक्टली वर्ड है एवोल्यूशन, एवोल्यूशन जैव विकास, जैव विकास के लिए मेन कारक कौन है, तो नेचुरल सिलेक्शन है, ठीक है। अगर यहाँ पे ऑप्शन मिलता है एडेप्टेशन तो वो भी एक सही आंसर माना जाएगा, जो कि 2004 में जब क्वेश्चन पूछा गया था तो उसमें तो विकास का मुख्य कारक क्या है, तो एवोल्यूशन का मुख्य कारक क्या है, तो यहाँ पे नेचुरल सिलेक्शन आ जाएगा, जो कि डार्विन की थ्योरी रही है। डार्विन की थ्योरी क्या थी, थ्योरी ऑफ नेचुरल सिलेक्शन। शैवाल और कवक के बीच में जो मिलने से क्या बनता है, लाइकेन बनता है। तो लाई, लाइकेन क्या होता है, सिम्बायोलिक रिलेशन होता है, सहजीवी एक रिलेशन होता है। इसको क्या कहते हैं, तो म्यूचुअलिज्म कहते हैं, म्यूचुअलिज्म कहते हैं। म्यूचुअलिज्म क्यों कहते हैं, क्योंकि शैवाल खाना बनाने का काम करता है, जबकि कवक क्या कहता है, रहने की जगह देता है। तो लाइकेन में शैवाल और कवक के बीच में, अलगे और जो फंगस है उनके बीच में कैसा रिलेशन होता है, सहजीवी रिलेशन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रिफ्लेक्स एक्शन का सेंटर कौन होता है, तो रिफ्लेक्स एक्शन का सेंटर स्पाइनल कॉर्ड होती है। एकदम ईजी सा वन लाइनर क्वेश्चन है। और एक और चीज़ अगर पूछा जाए कि जो हमारी बॉडी में नर्वस सिस्टम है उसका इसकी स्ट्रक्चरल यूनिट क्या होती है, तो न्यूरॉन होती है, ठीक है, न्यूरॉन होती है। जबकि किडनी की जो स्ट्रक्चरल यूनिट होती है वो नेफ्रॉन होती है। विकास का कारण क्या है, अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया विकास का कारण क्या है, तो वहाँ पे इसका इसके अकॉर्डिंग 2004 में इन्होंने जो आंसर माना है वो पीढ़ी से पीढ़ी अनुकूलन एडेप्टेशन को माना है, ठीक है, एडेप्टेशन को माना है। इसका मतलब है नेचुरल, वही जो क्वेश्चन था उसको घुमा के दे दिया गया, जो नेचुरल सिलेक्शन वाला था, प्राकृतिक वरण वाला, उसी को ही पीढ़ी से पीढ़ी अनुकूलन माना गया है। कच्चे फलों को पकाने के लिए, कृत्रिम रूप से पकाने के लिए कौन सी गैस यूज़ की जाती है, तो अगर कृत्रिम रूप से गैस यूज़ की जाएगी तो एथिलीन का यूज़ किया जाता है। लेकिन अगर कौन सा हार्मोन हेल्पफुल होता है कच्चे फलों को पकाने के लिए, तो वो एथिलीन हो जाएगा। तो इसके अकॉर्डिंग बी और डी दोनों आंसर हो जाएगा, ठीक है। ये एथिलीन का यूज़ कृत्रिम रूप से किया जाता है, जबकि एसिटिलीन हार्मोन होता है, ठीक है। एक और क्वेश्चन यहाँ से बनता है कि फूलों को खिलाने वाला हार्मोन कौन सा होता है, तो वो हो जाता हो जाता है फ्लोरिजन, ठीक है। माँ पौधे की भांति पौधा मिलता है, मतलब एकदम जो मेन मदर प्लांट के जैसा पौधा कैसे बन सकता है, तो इसके लिए ग्राफ्टिंग, लेयरिंग और कटिंग ऐसे मेथड बताए थे ना एस सी आर टी में, तो उनमें से बीजों से भी मिल सकता है और तना काट के भी मिल सकता है। तो इसके अकॉर्डिंग इसका आंसर हो जाएगा इन दोनों से, बोथ ए एंड बी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पानी मिट्टी से जो जड़ों में पहुंचता है वो कौन से प्रोसेस से पहुंचता है? तो उसको बोलते हैं परासरण, यानी कि ऑस्मोसिस प्रोसेस से। ऑस्मोसिस प्रोसेस से पानी पहुंचता है, जबकि डिफ्यूज़न से क्या होता है, डिफ्यूज़न से गैसेस का एक्सचेंज होता है। तो याद रखेंगे, अगर गैसेस का एक्सचेंज आएगा तो डिफ्यूज़न हो जाएगा। और वाष्पोत्सर्जन क्या होता है, तो इसको बोलते हैं, इस प्रोसेस को बोलते हैं ट्रांसपायरेशन। ट्रांसपायरेशन कहाँ होता है, स्टोमेटा, जो लीव्स में स्टोमेटा होते हैं, छोटे छोटे छेद होते हैं, इनसे क्या होता है, गैसेस का एक्सचेंज होता है, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जल से बाहर निकालने पर मछलियाँ मर जाती हैं, तो क्यों मर जाती हैं? क्योंकि वो श्वास नहीं ले पाती। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि फिशेस में क्या पाई जाती हैं, गिल्स पाई जाती हैं, तो गिल्स के द्वारा ये पानी में घुली हुई ऑक्सीजन का यूज़ करते हैं। नेक्स्ट है, जहाँ जीव रहता है उसे क्या कहते हैं, उसे आवास कहते हैं, यानी कि हैबिटेट कहते हैं। सो वन लाइनर क्वेश्चन है यहाँ पे, काफ़ी चीज़ें आपको पता ही होंगी तो इसको मैं डिटेल में नहीं एक्सप्लेन कर रही कि मधुमक्खी कॉलोनी के सदस्य एक दूसरे को कैसे पहचानते हैं। तो यहाँ मधुमक्खी से रिलेटेड जितना भी पॉइंट है वो याद रखिएगा कि इसमें एक मेन जो रानी मधुमक्खी होती है, उसके अलावा नर मधुमक्खी होते हैं, उनका कोई विशेष काम नहीं होता है। खाना शहद बनाने का काम कौन करता है, तो शहद बनाने का काम जो और मादा मधुमक्खियाँ होती हैं वो करती हैं। एक दूसरे को कैसे पहचानती हैं, तो गंध से। अगर इनको कोई वो, वो जो शहद या रस मिलता है तो ये एक प्रकार का डांस करते हैं। एक बहुत अच्छा सा क्वेश्चन है कि मायोग्लोबिन में कौन सी धातु होती है, तो मायोग्लोबिन क्या है, मायोग्लोबिन में एक प्रोटीन होता है, इनमें आयरन ही होता है, ठीक है। ये कहाँ पाया जाता है, तो ये जो वो है मैमल्स है उनकी मांसपेशियों में पाया जाता है, मसल्स में पाया जाता है। जबकि हीमोग्लोबिन जो होता है, हीमोग्लोबिन कहाँ पाया जाता है, आरबीसी में पाया जाता है। इसी वजह से आरबीसी का कलर कैसा होता है, रेड होता है। हीम एक डाई है, जबकि ग्लोबिन क्या है, एक प्रोटीन है, ठीक है। नेक्स्ट है, मनुष्य के शरीर में खून के शुद्धिकरण की प्रक्रिया को क्या कहते हैं, तो खून की को जो प्योर करने की प्रक्रिया होती है उसको डायलिसिस बोलते हैं। जब ये काम किडनी करता है, लेकिन जब किडनी फेल हो जाती है तो प्योरीफाई करने का काम कौन करता है, डायलिसिस। इस कृत्रिम रूप से जो प्रोसेस होता है उसको डायलिसिस कहा जाता है। निम्नलिखित में से किसकी कमी से मधुमेह रोग होता है, तो ये बताया भी था, इंसुलिन की कमी से मधुमेह रोग हो जाता है, मतलब डायबिटीज़ रोग हो जाता है। डायबिटीज़ दिवस कब मनाया जाता है, चौदह नवंबर को मनाया जाता है। एड्स निम्न कारणों में से किसके द्वारा होता है, तो एड्स एक वायरस डिसीज़ है, वायरल से होने वाली डिसीज़ है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी। एचआईवी द्वारा उत्पन्न होने वाला रोग कौन सा है, एचआईवी द्वारा उत्पन्न होने वाला रोग एड्स होता है, ठीक है। वर्ल्ड एड्स डे कब मनाया जाता है, तो फर्स्ट दिसंबर को मनाया जाता है। नेक्स्ट, निमोनिया एक संक्रमण है, तो निमोनिया में निमोनिया में क्या प्रभावित होता है, निमोनिया में फेफड़े प्रभावित होते हैं। ये मुख्यतः बैक्टीरिया से होने वाली बीमारी होती है। स्त्री स्त्रियों के तुलना में पुरुष में कलर ब्लाइंडनेस अधिक होती है। क्यों? क्योंकि स्त्रियों में क्या पाया जाता है, एक्स एक्स क्रोमोसोम पाया जाता है, उनमें केवल एक एक्स पाया जाता है, पुरुष में केवल एक एक्स पाया जाता है। इसी वजह से कलर ब्लाइंडनेस पुरुषों में ज़्यादा देखा जाता है। स्त्रियों में कम इसलिए होता है, स्त्रियों में दोनों एक्स होते हैं, जिसकी वजह से वो एक वाहक का काम करती हैं, क्योंकि सेकेंड वाला उसको बैलेंस कर देता है, इसी वजह से इनमें कलर ब्लाइंडनेस कम देखने को मिलता है। एस्पिरिन कहाँ से मिलती है, तो एस्पिरिन जो बुखार वगैरह में या दर्द निवारक जो दवा होती है, ये ये पेड़ से मिलता है। कौन सी पेड़ से मिलता है? विलो पेड़ से मिलता है, विलो वृक्ष की छाल से मिलता है। I think willow से ही वो बैट भी बनाया जाता है। गेहूं की खेती के लिए कौन सा फर्टिलाइज़र यूज़ किया जाता है? गेहूं की खेती के लिए नाइट्रोजन फर्टिलाइज़र का यूज़ किया जाता है। अब नाइट्रोजन की बात हुई है तो यहाँ पे यूरिया से भी, यूरिया के बारे में बात करते हैं। इसका फॉर्मूला क्या होता है? N H two C O N H two होता है। इसकी खोज किसने की थी? सबसे पहला जो वो कार्बनिक ऑर्गेनिक सब्सटेंस है जो कि लाइब्रेटरी में बनाया गया था, फ्रेडरिक वोहलर ने। ठीक है, एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, इसको याद रखेंगे। फ्रेडरिक वोहलर ने सबसे पहले इसको बनाया था। क्लोरोफिल में कौन सा धातु पाया जाता है? ये मैं कई बार बता चुकी हूँ, काफ़ी बार पूछा भी जाता है वनडे एग्जाम में। क्लोरोफिल में कौन सा मेटल पाया जाता है? तो मैग्नीशियम मेटल पाया जाता है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पौधे और पेड़ों का जो खाना बनाने की प्रक्रिया उसको क्या बोलते हैं? फोटोसिंथेसिस बोलते हैं। नेक्स्ट, कीट बच्ची पौधे जो होते हैं मिट्टी में से किसकी कमी से उगते हैं? जो कीट बच्ची पौधे होते हैं, इंसेक्ट खाने वाले पौधे होते हैं, वो नाइट्रोजन की कमी से उगते हैं। इनमें पिचर प्लांट वाला एग्जाम्पल याद रख सकते हो आप। जीवन चक्र की दृष्टि से पौधे का सबसे महत्वपूर्ण अंग कौन सा होता है? तो लाइफ प्रोसेस की अगर हम दृष्टि से देखें तो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट पुष्प होता है, क्योंकि पुष्प ही वो रिप्रोडक्टिव पार्ट होता है, इसी वजह से इंपॉर्टेंट हो जाता है। नेक्स्ट, पौधे का तना पौधे के सभी हिस्सों में भोजन वितरित करने में तथा किस में हेल्प करता है? तो ये आ जाएगा, ये भोजन के भंडारण में भी हेल्प करता है, पौधे को आकार देने में भी हेल्प करता है और श्वसन, ये प्रकाश संश्लेषण में भी हेल्प करता है, इसीलिए ई वाला पार्ट आ जाएगा। सबसे लंबा जीवित वृक्ष कौन सा है? सबसे लंबा जीवित वृक्ष सिकोवा है, जो कि रेडवुड भी कहा जाता है, रेडवुड या सिकोवा आपको नाम मिलेगा। तो ये सबसे आ, सबसे लंबा जीवित वृक्ष है। सबसे छोटा कौन है? तो एंजियोस्पर्म वुल्फिया है। ठीक है, एंजियोस्पर्म वुल्फिया है। एस्पिरिन क्या है? तो एस्पिरिन एंटीपायरेटिक है, एंटीपायरेटिक है एस्पिरिन। एस्पिरिन अभी बताया भी था कि पेड़ों से प्राप्त होता है। किस वनस्पति खाद में अधिकतम प्रोटीन मिलता है? तो प्रोटीन सबसे ज़्यादा सोयाबीन में पाया जाता है ऑप्शन के अकॉर्डिंग। तना काट आमतौर से जो तना मतलब जो कलम से जो पेड़ बनाया जाता है इनमें से किससे होता है? तो गन्ने में होता है, गन्ने में है और गुलाब में है, तो कलम द्वारा पेड़ का निर्माण किया जाता है। या काइक जो जो आर्टिफिशियल तरीके से पेड़ बनाए जाते हैं, पेड़ लगाया जाता है, वो कलम द्वारा गन्ने में लगाया जाता है। संसार का सबसे बड़ा पुष्प कौन सा, सबसे बड़ा फ्लावर कौन सा है? तो रेफ्लेसिया है। सबसे बड़ा फ्लावर कौन सा है? रेफ्लेसिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हरगोविंद खुराना, इनके बारे में भी हमने पढ़ा भी था। हरगोविंद खुराना को नोबेल प्राइज़ दिया गया, इंडिया के थे। 1968 में इनको नोबेल प्राइज़ मिला था, किस लिए? जीन के संश्लेषण के लिए, जीन के सिंथेसिस के लिए इनको नोबेल प्राइज़ दिया गया था। डॉक्टरों द्वारा एनेस्थीसिया एनेस्थीसिया में कौन सी गैस दी जाती है, कौन किसका यूज़ किया जाता है? तो नाइट्रस ऑक्साइड का यूज़ किया जाता है, एन टू ओ का यूज़ किया जाता है। यह एक लॉफिंग गैस होती है। आर्कियोप्टेरिक्स, आर्कियोप्टेरिक्स क्या है? जुरासिक युग का सर्वपुरातन पक्षी है। ठीक है, आर्कियोप्टेरिक्स क्या है? ये जुरासिक युग का पक्षी है। डॉल्फिन क्या होता है? डॉल्फिन एक मैमल होता है, यानी कि स्तनी होता है। तो जस्ट वन लाइनर क्वेश्चन है। प्रतिवर्ष पाँच लाख से अधिक लोग मर जाते हैं, तो किससे मर जाते हैं? टीबी से मर जाते हैं। टीबी कौन से किससे होने वाला रोग है? बैक्टीरिया से होने वाला रोग है। कौन से बैक्टीरिया से? माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस, ठीक है, इससे फेफड़ा प्रभावित होता है। रात के समय यह सलाह दी जाती है कि पेड़ के नीचे ना सोएं। क्यों ना सोएं? क्योंकि पेड़ के नीचे रात के टाइम में जो पेड़ होते हैं वो सी ओ टू रिलीज़ करते हैं, इसी वजह से। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से सबसे मीठी चीनी कौन सी होती है? फ्रक्टोज होती है। फ्रक्टोज किस में पाई जाती है? फल और शहद वगैरह में पाई जाती है। ये नेक्स्ट क्वेश्चन उसी के ऊपर फिर से है, रिपीट हुआ है कि शर्कराओं में सबसे मीठी कौन सी होती है? तो फ्रक्टोज होती है। कड़वाहट के लिए मानव जीभ का संवेदनशील क्षेत्र कौन सा होता है? तो कड़वे कड़वा वाला जो पार्ट होता है वो पीछे का होता है, ठीक है। आगे वाला जो पार्ट होता है, जीभ का आगे वाला पार्ट मीठे मीठे के लिए संवेदन होता है, जबकि पीछे वाला पार्ट कड़वे के लिए होता है, साइड वाला खट्टे के लिए होता है, ठीक है। आगे आगे के जो साइड वाला होता है वो नमकीन के लिए होता है। तो ये कुछ पार्ट हैं जिनके द्वारा संवेदन का पता चलता है, सेंसिटिव होता है इसका। मानव सॉरी मटर जो पौधा है वो क्या है? वो साग होता है, ठीक है, साग होता है। फलियाँ अत्यधिक पौष्टिक होती हैं क्योंकि उनमें प्रचुर मात्रा में क्या पाया जाता है? तो फलियों में। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फलियाँ अत्यधिक पौष्टिक होती है तो उनमें प्रचुर मात्रा में क्या पाया जाता है? प्रोटीन पाया जाता है। अब यहाँ पे बताया गया है कि जो फलियाँ होती हैं ये लेग्यूमिनस कुल से आती हैं, तो लेग्यूमिनस कुल से आती हैं तो यहाँ पे आपको याद रखना है कि इनके जड़ों में क्या पाया जाता है? राइजोबियम नामक वो बैक्टीरिया पाया जाता है, जिससे जो जिसका काम क्या होता है? नाइट्रोजन फिक्सेशन का काम करता है, ठीक है। नाइट्रोजन फिक्सेशन का काम कौन करता है? राइजोबियम नामक बैक्टीरिया करता है। थायराइड ग्रंथि जो होती है थायरॉक्सिन स्रावित करने के लिए उत्तेजित करने वाला हार्मोन कौन सा होता है? तो ये हो जाता है T S H. T S H का मतलब है कि फुल फॉर्म हो जाएगा थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन। अब ये निकालता कौन है, क्वेश्चन बन सकता है इसकी। मतलब देखिए जो थाय थायराइड ग्लैंड होती है थायरॉक्सिन हार्मोन को निकालती है। अब थायरॉक्सिन हार्मोन को निकालने के लिए इसको कौन उत्तेजित करता है? तो टी एस एच मतलब थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन करता है। ये कौन निकालता है? ये पिट्यूटरी ग्लैंड निकालती है, ठीक है। तो पिट्यूटरी ग्लैंड क्या करती है? टी एस एच को निकालती है। क्यों निकालती है वो? क्योंकि इसको मास्टर ग्लैंड इसीलिए बोला जाता है क्योंकि ये दूसरी ग्रंथियों को बताती है कि आपको अब ये हार्मोन रिलीज़ करना चाहिए, ठीक है। थायराइड ग्रंथि की खराबी किसकी कमी के कारण होती है? तो आयोडीन। आयोडीन की कमी से ग्वाइटर नामक रोग हो जाता है, घेंगा नामक रोग हो जाता है। जब हम बकरी या भेड़ का मांस खाते हैं तब हम क्या होते हैं? तो उस समय हम द्वितीय यानी कि सेकंड कंज्यूमर होते हैं। तो प्राइमरी कंज्यूमर और फिर सेकेंडरी कंज्यूमर और टर्सरी। तो यहाँ पे अगर कोई बकरी या भेड़ का मांस खाता है तो उस टाइम पे ये सेकेंडरी में आ जाएगा, ठीक है। सबसे पहले सबसे पहले कौन आता है? सबसे पहले प्रोड्यूसर आते हैं, तो प्रोड्यूसर में ग्रीन प्लांट आ जाएंगे। प्राइमरी वो आते हैं जो हरे पेड़ पौधों को खाते हैं, और जो उनको खाते हैं मतलब हर्बीवोर को खाते हैं उनको वो सेकेंडरी में आ जाते हैं।
तो यहाँ पे हो जाते हैं आपके 127 क्वेश्चन कवर किए हैं। 127 क्वेश्चन जो भी प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं वो सारे कवर हो गए हैं। ये वीडियो आपके लिए बिहार शिक्षक भर्ती के लिए तो इंपॉर्टेंट रहेगी, उसके अलावा बीपीएससी प्री की भी अगर आप तैयारी करते हो तो उसके लिए भी बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है। अगर हो सके तो मल्टीपल टाइम रिवाइज कर लीजिएगा, क्योंकि क्वेश्चन रिपीट होंगे तो आप ऑप्शन देख के आसानी से क्लिक कर लोगे, ठीक है। तो I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, तो अच्छी लगी तो कॉमेंट ज़रूर करिएगा, इससे थोड़ी सी रीच बढ़ जाती है। And thank you for watching my video.